नमस्कार, देश और दुनिया की महत्वपूर्ण करंट अफेयर न्यूज़ के साथ मैं कुणाल आप सभी का SANSKRITI IAS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि वे कौन सी करंट अफेयर न्यूज़ है जिन पर हमें आज बात करनी है। तो यह पांचों न्यूज़ आज बहुत महत्वपूर्ण है और इनसे संबंधित महत्वपूर्ण बातों पर हमें चर्चा करनी है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारी पहली न्यूज़ को, जो मीथेन इंजन अंतरिक्ष रॉकेट से संबंधित है। हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं ये न्यूज़, तो हमें पता लगता है कि एक चाइनीज़ कंपनी लैंड स्पेस ने एक रॉकेट लॉन्च किया है। लेकिन ये तो एक जनरल बात हो गई है आज के समय में, तो फिर क्यों पढ़ रहे हैं? तो हमें पता लगता है कि यह विश्व का पहला मीथेन तरल ऑक्सीजन अंतरिक्ष रॉकेट है, जिसको नाम दिया गया है जूक टू। तो इस रॉकेट को लॉन्च किया गया है। हालांकि खास बात इसमें मीथेन की है, क्योंकि जनरली यह देखा गया है कि अब तक मीथेन को रॉकेट में ईंधन के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता था। तो क्या यूज़ किया जाता था इसकी जगह पे हम लोग देखते हैं कि हाइड्रोजन का यूज़ किया जाता था ऑक्सीजन के साथ। लेकिन वर्तमान समय की बढ़ती आवश्यकताओं के साथ ही यह ज़रूरी था कि उसके लिए एक विकल्प खोजा जाए, जो कि मीथेन ही लंबे समय से माना जा रहा है। चलिए इससे संबंधित अन्य विषयों को हम जानते हैं। तो हमें पता लगता है कि यह जो कार्य हुआ है यह पश्चिमी चीन में स्थित मंगोलिया स्वायत्त क्षेत्र में एक जगह है जिसका नाम है जेक्वान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर, तो वहां से यह लॉन्च किया गया था। लेकिन एक खास बात देखने वाली यह है कि यह जो लॉन्च है यह दूसरा प्रयास था जब यह सक्सेसफुल हुआ है। इससे पहले पता करते हैं तो जानते हैं कि 2022 के दिसंबर महीने में एक बार पहले भी मीथेन से रॉकेट लॉन्च करने का प्रयास किया गया था, लेकिन वह पूरी तरह से फेल हो गया था। तो इसीलिए अब यह इसका सेकंड अटेम्प्ट था जो अब सक्सेसफुल हो गया है। हालांकि यहाँ देखने में यह भी पता लगता है कि तरल प्रदूरक रॉकेट लॉन्च करने वाली यह अब दूसरी कंपनी हो गई है। यानी कि यहाँ पर एक खास बात हमें पता लग रही है कि चाइना की एक और कंपनी पहले ऐसा काम कर चुकी है। लेकिन हमने यहाँ पर फिर भी यह भी देखा कि न्यूज़ हमारी कह रही है कि भाई यह जो कार्य है यह पहला है, यानी कि विश्व में पहली बार रॉकेट लॉन्च हुआ है, तो अंतर किया है। तो यहाँ हमें पता लगता है कि पहली बार ऐसा हुआ है कि मीथेन से रॉकेट लॉन्च किया गया है। लेकिन साथ ही यहाँ हमें पता लगता है कि एक और चाइनीज़ कंपनी है जिसका नाम है तियानबिंग टेक्नोलॉजी। तो उसने क्या किया, इसने अप्रैल के महीने में एक प्रयास किया जो कि रॉकेट लॉन्च करने का ही था, लेकिन इसने क्या किया, इसने हाइड्रोजन यूज़ नहीं किया, ना ही मीथेन यूज़ की, इसने अपने रॉकेट में यूज़ किया था केरोसिन। यानी कि ऑक्सीजन का तो प्रयोग हो ही रहा है, चाहे हाइड्रोजन हो, मीथेन हो या फिर केरोसिन हो। तो इसीलिए यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रयास यह था कि केरोसिन का ऑक्सीजन के साथ प्रयोग किया गया था और एक रॉकेट को सक्सेसफुली लॉन्च किया गया था। इसी क्रम में यह मीथेन से जो लॉन्च किया गया है यह विश्व का पहला ऐसा लॉन्च है। इसीलिए इससे संबंधित महत्वपूर्ण खास बातों पर हमें चर्चा करनी पड़ रही है। आगे हमें यहाँ पर यह भी पता लगता है कि भाई चाइना ने जैसे ही ये लॉन्च सक्सेसफुल हुआ उसी समय एक नई घोषणा कर दी। चाइना ने यह घोषणा की कि भाई अब हम मीथेन से सक्सेसफुली लॉन्च तो कर सकते हैं, तो इसीलिए इसका हम जो यूज़ है वह कहाँ करेंगे, पुनर्प्रयोज्य, यानी कि जो रीयूजेबल रॉकेट्स हैं वहाँ अब इसको हम यूज़ करेंगे। और वर्ष 2030 आने से पहले हम दो लॉन्चेस करेंगे। यह कैसे लॉन्च होंगे? एक लॉन्च में हम लोग अंतरिक्ष यान को चंद्रमा पे भेजेंगे, वहीं जो दूसरा लॉन्च होगा उसमें यात्रियों को चंद्रमा पे भेजेंगे। और दोनों ही जो मिशन रहेंगे ये किस प्रकार के रहेंगे? वापसी वाले रहेंगे, यानी कि सभी चीज़ों को लॉन्च किया जाएगा, चंद्रमा पे भेजा जाएगा इन लोगों को, लेकिन वहाँ से सेफली वापस लाने का कार्य भी किया जाएगा। एक महत्वपूर्ण नई उपलब्धि हम यहाँ समझ रहे हैं, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है कि चाइना अभी नया नया मार्केट में आया है और चांद तक जाने का प्रयास कर रहा है। एक चाइना की महत्वपूर्ण उपलब्धि यह है कि वर्ष 2020 में एक मानव रहित मिशन के माध्यम से चाइना चंद्रमा तक पहुंचा था और वहां से चंद्रमा के कुछ सैंपल लेकर के वापस आया था। हालांकि यह काम उस समय भी नया नहीं था, क्योंकि चाइना से पहले अमेरिका और रशिया दोनों ही यह कार्य कर चुके थे और चाइना जाकर के अब यहाँ पे सैंपल कलेक्ट करके लाया था। तो यह अब महत्वपूर्ण बात बन गई है। इसी क्रम में यह यहाँ पे तीसरा देश बन गया था। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि अब लगातार दुनिया जो है वो इस तरफ आगे बढ़ रही है और चाह रही है कि मीथेन का ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाए, पर इसके पीछे कुछ महत्वपूर्ण कारण है जो समझने जरूरी है। जैसे कि बताया जाता है कि यह कम प्रदूषणकारी है, इसीलिए जो विशेषज्ञ हैं वह क्या कहते हैं, मीथेन को भविष्य का फ्यूल कहते हैं, यानी कि फ्यूचर में जनरली अगर यूज़ किया जाएगा तो मीथेन यूज़ किया जाएगा। इसके बहुत फ़ायदे हैं। बताते हैं कि ये जो फ्यूल है वह सुरक्षित भी है, साथ ही यह हाइड्रोजन के मुकाबले सस्ता पड़ता है। हालांकि यदि हम हाइड्रोजन से संबंधित तथ्यों को समझें तो हमें पता लगता है कि हाइड्रोजन मीथेन के कंपैरिजन में एक हल्की गैस है। अब हल्की होने की वजह से क्या होता है कि उसको स्टोर करने के लिए एक बहुत बड़ा टैंक चाहिए होता है और जिसकी वजह से जो भी रॉकेट तैयार होता है उसका 70 टू 75% जो एरिया होता है या जो भी उसकी बॉडी होती है वह मुख्य रूप से उसके टैंक की ही बनी होती है। तो अब जो हमारे वैज्ञानिक हैं वो आगे बढ़ रहे हैं और मीथेन का प्रयोग करने से हमें लाभ यह मिलेगा कि जो हमारे रॉकेट होंगे वो छोटे बनेंगे, खर्चा कम होगा और मीथेन को स्टोर करने के लिए हाइड्रोजन के कंपैरिजन में एक छोटे टैंक की आवश्यकता होगी जो कि लंबे समय तक इन रॉकेट्स को सर्वाइव करने में मदद करेगा। तो यह सभी महत्वपूर्ण बातें इस न्यूज़ से संबंधित थी जो आपको बता दी गई है। एक लंबे समय से हम देख रहे थे कि रेगुलर कमेंट्स आ रहा था, लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सोर्सेज बताइए, तो इसीलिए अब हम यहाँ पर सोर्सेज को भी शामिल कर रहे हैं। तो आप अगर आप चाहते हैं कि इससे संबंधित कुछ और जानना है तो आप विजिट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारी दूसरी न्यूज़ को जो नमदा शिल्प कला से संबंधित है। अलग अलग रूप से नमदा शिल्प इस समय चर्चाओं में है। बताया जा रहा है कि क्या हुआ, 25 वर्षों में पहली बार ऐसी घटना हुई कि विदेशों से अब बोला जा रहा है कि हमें नमदा शिल्प से बनी हुई जो वस्तुएं हैं वह दी जाएं, यानी कि अब यहाँ पर एक्सपोर्ट की संभावनाएं बढ़ रही हैं और देखा गया है कि 25 सालों में एक बड़ा जो कंसाइनमेंट है वह मिला है। कितने का? डेढ़ लाख डॉलर का निर्यात का कंसाइनमेंट दिया गया है निमदा शिल्प के कारीगरों को। ठीक है, तो यह ट्वीट के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस कार्य को सराहा है और बताया है कि नमदा शिल्प के माध्यम से कश्मीर के जो लोग हैं जो इस शैली से जुड़े हुए हैं उनके लिए यह कार्य कितना महत्वपूर्ण है। यदि हम आगे बढ़ें तो नमदा शिल्प के बारे में हमें यह भी पता लगता है कि यह बुनाई की एक कला है। ठीक है, लेकिन ये अपने आप में खास है और विश्व में इसकी खास रिक्वायरमेंट है। क्यों? क्योंकि भाई इसको जनरली बुनाई के माध्यम से तैयार नहीं किया जाता। कैसे तैयार करते हैं? एक तकनीक होती है जिसको फेल्टिंग तकनीक कहते हैं। अब फेल्टिंग तकनीक दरअसल होती क्या है यह समझते हैं। तो इसका प्रयोग जो होता है और इसको जो बनाया जाता है वह बनाया तो ऊन के माध्यम से आता है, लेकिन जनरली बुनाई करके किसी वस्तु को तैयार किया जाता है। लेकिन यहाँ पता लग रहा है फेल्ट कर रहे हैं, यानी कि आप उसको क्या करेंगे, आप उसको कंबाइन और कंप्रेस करेंगे, यानी कि अलग अलग तकनीकों के माध्यम से जो ऊन होते हैं उसको दबाया जाएगा, आपस में मिलाया जाएगा और कंप्रेस करके एक थिन जो उसको शेप है वह दी जाएगी, जिसके बाद उस पर कारीगरी का कार्य किया जाएगा। तो इस तकनीक को ही फेल्टिंग तकनीक कहते हैं, जो अलग अलग प्रकार से की जा सकती है। मशीनों से भी होती है, पानी के माध्यम से भी होती है, ये इसके अलग अलग विकल्प हैं। तो दुनिया में जो इसकी डिमांड है वह बहुत ज़्यादा है और यह पता लगता है कि इसका कार्य खासतौर पर कश्मीर में भी होता है और अलग अलग वस्तुएँ इससे बनाई जाती है। इसी क्रम में हमें जानने को यह भी मिलता है कि भाई फिलहाल सरकार इसके ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है और प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के माध्यम से कश्मीर के लोगों को ट्रेन कर रही है। क्यों कर रही है? क्योंकि यह देखा गया कि कश्मीर में जो नमदा शिल्प है यह महत्वपूर्ण स्थान रखती है, लेकिन पता चलता है कि कच्चे माल की कमी, कुशल जनशक्ति और विपणन तकनीकों के अभाव में वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2008 के बीच इसके उत्पादन में और इसके निर्यात में भारी गिरावट देखी गई। यह निर्यात की जो गिरावट थी यह लगभग 100% तक भी अनुभव की गई। तो एक बड़ी बात है अपने आप में। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया और प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत अब लोगों को ट्रेन किया जा रहा है। तो बता रहे हैं कि लगभग 2200 उम्मीदवारों को यहाँ पर प्रशिक्षण दिया जा रहा है और यह प्रशिक्षण का कार्य कश्मीर के छह जिलों में, कहाँ पर? श्रीनगर, बारामूला, गांदरबल, बांदीपोरा, वडगाम और अनंतनाग, इन सभी जगह पर किया जा रहा है और लगातार लोगों को प्रशिक्षण देने का कार्य किया जा रहा है। ठीक है, तो इस प्रकार इसी बीच इस प्रकार की एक न्यूज़ आना चर्चाओं में एक बड़ी उपलब्धि है सरकार के लिए। सोर्स इसका पीआईबी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारी अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ जो G-20 से संबंधित है। क्यों? क्योंकि G-20 वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन अब होने वाला है। कब होगा? 20-21 जुलाई को होगा, नई दिल्ली में होगा। तो एक महत्वपूर्ण बात, चर्चाएं किस पे होनी है? खाद्य नियामक को लेकर के, यानी कि जो ग्लोबल फूड सिक्योरिटी है उसको लेकर के बात की जाएगी और जो हमारे ग्रेन्स हैं, जो खाने पीने की चीज़ें हैं, उसकी गुणवत्ता को बनाने का कार्य किया जाएगा। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि यह पहला अवसर है जब यह बैठक जो है, यह सम्मेलन भारत में आयोजित की जा रही है। हालांकि हम ये बात सभी जानते हैं कि इस समय भारत G-20 की प्रेसिडेंसी कर रहा है, तो इसी बीच यह खबर आई है कि भारत में ही इसका आयोजन किया जाएगा। लेकिन इससे पूर्व की स्थिति समझते हैं तो हमें पता लगता है कि अब तक इसका जो सम्मेलन था केवल रोम में ही आयोजित किया जाता था। तो इसी क्रम में अब जो दुनिया है वह रोम से निकल के भारत की ओर आ रही है और खाद्य जो विषय हैं उन पे चर्चा की जाएगी। ठीक है, तो क्या संबंधित विषय हैं, इससे संबंधित क्या बातें हैं, तो हमें पता लग रहा है कि इस सम्मेलन का जो आयोजन है वह स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा किया जाएगा। हालांकि इसका एक प्राधिकरण है खाद्य सुरक्षा और भारतीय मानक प्राधिकरण, वह यह जिम्मेदारी संभाल रहा है और इसका आयोजन कर रहा है। ठीक, जब यह कार्यक्रम आयोजित होगा तो उसमें तीन अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और 25 अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान विश्वविद्यालयों या संस्थानों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। वे आपसी चर्चा करेंगे और वह इस विषय पर ध्यान देंगे कि किस प्रकार से वैश्विक स्तर पर खाद्य स्तर को बढ़ाने का कार्य किया जा सकता है और लोगों के बीच जो भुखमरी है उससे निजात पाई जा सकती है। ठीक है, चलिए आगे यहाँ पर हमें यह भी देखने को मिलता है कि यह शिखर सम्मेलन प्रतिभागियों को खाद्य सुरक्षा और नियामक पहलुओं के एक समेकित नेटवर्क पर विचार विमर्श करने के लिए एक मंच प्रदान करेगा। ऑब्वियसली बात है, जब मिलेंगे जुलेंगे और साथ ही विषय हम लोग का जो खाद्य है तो उसी संबंधित सभी बातें होंगी और उसके अनेक पहलुओं के माध्यम से नए समाधान खोजने का कार्य किया जाएगा। साथ ही यहाँ पर यह भी बात होगी कि मिलजुल कर सभी लोग किस प्रकार से कोऑपरेट करेंगे और चीज़ों को सुधारने का कार्य करेंगे। ठीक है, ऐसे भी पता लग रहा है कि यहाँ पर यह जो शिखर सम्मेलन होगा इसमें एक कॉमन डिजिटल डैशबोर्ड की शुरुआत भी की जाएगी। यह डैशबोर्ड कैसा होगा, सभी के लिए कॉमन होगा और जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है, योजनाएं हैं, प्लान्स हैं, उन सभी को यहीं पे ही प्रपोज किया जाएगा, डिस्कस किया जाएगा और संबंधित निष्कर्ष निकाले जाएंगे। ठीक है, यह भी माना जा रहा है विशेषज्ञों के द्वारा कि यह जो शिखर सम्मेलन होगा, यह शिखर सम्मेलन 40 से अधिक देशों के खाद्य नियामकों के लिए सहयोग का कार्य करेगा और उनके लिए नए विषय और नए समाधान लाएगा। तो सभी बातें महत्वपूर्ण है। इस G-20 के सम्मेलन से संबंधित खाद्य सुरक्षा पर बात हो रही है जो इस समय एक बड़ा विषय बना हुआ है। ठीक है, इससे संबंधित बातों में हमें यह भी देखने को मिल रहा है कि यह जो सभी देश हैं वह G-20 कंट्रीज इनको कहा जाता है, यानी कि G-20 जो ग्रुप है विश्व की 20 बड़ी अर्थव्यवस्थाओं का ग्रुप है। ठीक है, तो सभी के नाम आप लोग के सामने हैं। लेकिन अगर हम बात करें तो हमें यह भी पता लगता है कि इसकी स्थापना कब की गई थी, वर्ष 1999 में एशियाई वित्तीय संकट के बाद की थी। तो किस प्रकार हुई थी, वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों के लिए वैश्विक आर्थिक मंच और वित्तीय मुद्दों पर चर्चा मंच के लिए की गई थी। यानी कि बोला गया था कि जो गवर्नर है, वित्त मंत्री बैठे और वैश्विक निर्णय लें कि किस प्रकार से आने वाले समय में भाई वित्तीय संकट नहीं रहेगा और इससे बचते हुए एक स्थायी अर्थव्यवस्था का सृजन किया जाएगा। यहाँ भी ये पता लगता है कि भाई भारत पहली बार इसकी अध्यक्षता कर रहा है वर्ष 2023 में, तो पूरा साल यह भारतीय अध्यक्षता का। इस समय भारत ने एक थीम भी जारी करी थी जो इसकी अध्यक्षता की है, जिसमें बताया गया है एक पृथ्वी और एक भविष्य। तो यह महत्वपूर्ण थीम है वर्तमान में भारत की G-20 प्रेसिडेंसी की। सोर्स की बात करें तो ठीक है, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं हमारी अगली न्यूज़ की तरफ। तो हमें पता लग रहा है Typhoon Talim. तो क्या हुआ भाई, दक्षिणी चीनी सागर में कुछ दिनों से लो प्रेशर बना हुआ। तो लो प्रेशर कब बनता है, जब किसी जल क्षेत्र का तापमान बहुत अधिक बढ़ जाता है। ये बात ध्यान रखिएगा कि तापमान बढ़ेगा तो लो प्रेशर, तापमान घटेगा तो हाई प्रेशर। तो इसी स्थिति में क्या होता है कि जब किसी जल क्षेत्र में भाई प्रेशर जो है वो लो हो जाता है। तो इसी क्रम में जो प्रकृति है वो खुद को संतुलन स्थापित करने के लिए शुरुआत से ही तत्पर रहती है, ठीक है ना। ये कभी भी आप कहीं भी पढ़ेंगे तो ये आपको देखने को मिलेगा कि प्रकृति हमेशा स्वयं में संतुलन बनाने के लिए तैयार रहती है और कहीं भी दिखता है कि कुछ भी डिसबैलेंस हुआ है तो उसको इक्वल करने का कार्य करती है। तो जल में अगर कहीं भी लो प्रेशर बनता है तो उसके आसपास का जो जल है वह उस ओर बढ़ना शुरू कर देता है और वहां पर संतुलन स्थापित करता है। लेकिन पृथ्वी पर और भी कई अन्य जो स्थितियां हैं वो देखने को मिलती हैं, गतिविधियां देखने को मिलती हैं। तो इस स्थिति में जब जल इस ओर बढ़ रहा होता है तो उसके ऊपर कोरियोलिस बल लगता है और कोरियोलिस बल जल को घुमा देता है, जिसकी वजह से चक्रवात या टाइफून बन जाता है और फिर ये एक दिशा में आगे बढ़ता है और कुछ देशों के तटीय क्षेत्रों को प्रभावित करता है। तो इसने क्या किया, दक्षिणी चीनी सागर में यह बना, जिसके बाद ये आगे बढ़ा और चाइना का जो दक्षिणी क्षेत्र है साथ साथ वियतनाम, इसके तटीय क्षेत्रों पर इसने प्रभाव डाला और यहाँ के लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया। साथ ही हमें यह पता लगता है कि जो नाम होते हैं चक्रवातों के वो अलग अलग क्षेत्र के हिसाब से अलग अलग होते हैं। जैसे कि टाइफून इसको कहा जाता है, कहाँ, चीनी सागर में और प्रशांत महासागर में। इसके अलावा इसको हरिकेन नाम भी दिया जाता है, कहाँ पे, कैरिबियाई सागर और अटलांटिक महासागर। टॉर्नेडो भी कहते हैं, कहाँ पे, अफ्रीका का जो पश्चिमी क्षेत्र है वहाँ और दक्षिणी संयुक्त राज्य अमेरिका के क्षेत्र में। विली विली जिसको ऑस्ट्रेलिया के पास कहा जाता है। साथ ही उष्णकटिबंधीय चक्रवात इसको जब कहा जाएगा जब यह हिंद महासागर में बनेगा। तो यह मानचित्र के माध्यम से बताया गया है कि यह जो क्षेत्र है यह है टॉर्नेडो का है और अगर हम देखें तो जो ऑस्ट्रेलिया है वहां पर विली विलीज। इसके अलावा अगर ये वाला क्षेत्र है जो कैरिबियाई क्षेत्र है और साथ ही अमेरिका का पूर्वी क्षेत्र है तो यहाँ इसको हरिकेन कहते हैं, यहाँ भी इसको हरिकेन कहते हैं। अगर हम भारत के आसपास आ जाते हैं तो यहाँ पर इसको साइक्लोन यानी कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ अगर हम देखें चाइना सी जो होती है वहाँ पर इसको टाइफून के नाम से जाना जाता है। हालांकि अलग अलग जो टाइफून हो, हरिकेन हो, टॉर्नेडो हो या विली विलीज हो, इन सभी का जो नामकरण होता है वह एक विभाग के द्वारा किया जाता है। फिलहाल दुनिया में छह मौसम विभाग ऐसे हैं जिनको उत्तरदायित्व मिला हुआ है। तो उन्हीं छह विभागों में से एक क्षेत्रीय विशिष्ट मौसम विज्ञान केंद्र है टोक्यो में, जो टाइफून के नामकरण का कार्य करता है। इन सभी के अंदर कुछ अलग अलग सदस्य देश होते हैं, वे अपने नाम प्रस्तावित कर देते हैं, जिसके बाद सिलेक्ट किया जाता है क्रमिक रूप से और अलग अलग देश के नाम का प्रयोग करते हुए टाइफून को नाम दिया जाता है। ठीक इसी प्रकार से गतिविधि भारत के साथ में भी होती है। यह जिम्मेदारी आईएमडी यानी कि भारत मौसम विभाग विभाग को दी गई है। अगर हम स्थिति समझे तो हमें पता लगता है कि इसके पास जो जिम्मेदारी है वह मुख्य रूप से उत्तरी हिंद महासागर के आसपास जो क्षेत्र है या बे ऑफ बंगाल है या अरेबियन सी है, वहाँ जो भी चक्रवात बनेगा उसका नामकरण इसे करना होगा। एक खास बात यह भी है कि अगर यहाँ कोई चक्रवात बन रहा है तो उससे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है, सुझाव है या तैयारी है, उससे संबंधित एडवाइजरी जो भी जारी करनी होगी वह दायित्व भी इसी के पास है। इसकी स्थिति में एक खास बात यह भी है कि इसके तेरह सदस्य देश हैं, जिसमें शामिल हैं Bharat, Bangladesh, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arab, Sri Lanka, Thailand, संयुक्त अरब अमीरात और यमन। यह सभी तेरह इसके जो देश हैं यह मुख्य हैं अपने आप में। तो यह इससे संबंधित ही निर्णय लेता है और नामकरण करता है चक्रवातों का।
आगे हमें देखने में पता लगती है इसकी कुछ विशेषताएं, जैसे कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहाँ बनता है। जनरली हम देखते हैं कि 30 डिग्री उत्तरी से 30 डिग्री दक्षिणी क्षेत्र में बनता है, लेकिन बीच का जो ये हमारा क्षेत्र है इक्वेटर वाला, वहाँ पे नहीं बनते। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कोरियोलिस बल आकर के शून्य हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में वहाँ पे यह जो कार्य है वह नहीं हो पाता। इसीलिए मानते हैं कि 5 डिग्री अक्षांश से 30 डिग्री अक्षांशों के बीच ही यह बनेगा, चाहे वह उत्तरी गोलार्ध हो या दक्षिणी गोलार्ध हो। इसी बीच हम पता लगता है कि जब यह तैयार होगा तो 120 किलोमीटर या उससे ज़्यादा की स्थिति से हवाएं चलेंगी और जिस स्थान पर यह पहुंचेगा वहाँ यह भारी बारिश लेकर आया। क्यों? क्योंकि जब ये महासागरों में बनता है तो बहुत सारा जल ग्रहण कर लेता है, ऊष्मा ग्रहण कर लेता है और जाकर के तटीय क्षेत्रों पर फिर ये छोड़ देता है। इसके बनने की जो आदर्श स्थिति है वह 26 डिग्री सेल्सियस तापमान है, यानी कि जो जल है वह इतना गर्म हो जाना चाहिए जिसके बाद ही वहाँ लो प्रेशर बनेगा और लो प्रेशर बनने के बाद वहाँ पे अलग अलग क्षेत्रों से जल आएगा और आने के बाद उसको बराबर करने का कार्य करेगा। लेकिन कोरियोलिस बल इसको मूव कर देगा। किस प्रकार मूव करेगा? यदि यह लो प्रेशर का एरिया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है तो यह एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, यानी कि घड़ी के विपरीत दिशा में। लेकिन अगर यह लो प्रेशर दक्षिणी गोलार्ध में बना है तो वहां पर यह घड़ी की दिशा में ही घूमेगा और इस प्रकार एक चक्रवात का निर्माण होगा जिसके बाद में आसपास के क्षेत्र प्रभावित होंगे। बात इतनी क्लियर हो गई है तो इसका जो सोर्स है वह मिंट है। हम लोगों ने मिंट से इस न्यूज़ को पढ़ा जाना समझा था। इसके बाद अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारी अगली न्यूज़ जो नीति आयोग से संबंधित है। क्या बता रहे हैं कि हाल ही में नीति आयोग ने निर्यात तैयारी सूचकांक जारी किया है। यह सूचकांक हालांकि वर्ष 2022 से संबंधित है, लेकिन जारी कब किया गया है? वर्ष 2023 में। तो बता रहे हैं कि यह इस सूचकांक का तीसरा संस्करण है। क्यों जारी किया जाता है? क्योंकि इसमें भारत की जो निर्यात की स्थिति है, भारत में जो उत्पादन का वातावरण है, बाजार का वातावरण है, उन सभी को समझा जाना जाता है और देखा जाता है कि कौन राज्य किस प्रकार से निर्यात को बढ़ाने के लिए कार्य कर रहा है। ठीक है, तो आगे हमें यहाँ पर यह पता लगता है कि जो निर्यात तैयारी सूचकांक है इसको लेकर के बातें जो शुरू हुई थी वह 2020 में हुई थी, सरकार ने इसको अनुमति दे दी थी, लेकिन पहला संस्करण 2021 में जारी किया गया था जिसमें राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की निर्यात तैयारियों का आकलन किया जाता है। अगर हम समझें आकलन की स्थिति तो हमें पता लगता है कि नीति आयोग चार स्तंभ तैयार किया हुआ है जिसके आधार पर इसको तैयार करता है। तो ये चार स्तंभ हैं नीति, व्यापार इकोसिस्टम, निर्यात इकोसिस्टम और निर्यात प्रदर्शन। यानी कि राज्यों की या केंद्र शासित प्रदेशों की नीति क्या है, उनकी पॉलिसी क्या बनाई हुई है। अगर राज्य में हम स्थिति समझे तो वहां पर इकोसिस्टम किस प्रकार का है और कैसे वहां ट्रेड को बढ़ावा दिया जा रहा है। साथ ही साथ वहां पर निर्यात के लिए कौन सा इकोसिस्टम है, यानी कि कौन कौन सी नीतियां या कैसी व्यवस्था बनाई गई जिसकी वजह से निर्यात बढ़े। और बाद में अंततः यह भी देखना पड़ता है कि उनके द्वारा जो नीति अपनाई गई थी, जो व्यापार इकोसिस्टम था, जो निर्यात इकोसिस्टम था, उसके माध्यम से निर्यात किस प्रकार का प्रदर्शित हुआ राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में।
इसी क्रम में हमें यह भी देखने को मिल रहा है कि भाई इसमें कुछ दस उपस्तंभ भी हैं जिसमें निर्यात संवर्धन नीति, संस्थागत रूपरेखा ढांचा, व्यावसायिक परिवेश, ढांचागत सुविधाएं, परिवहन संपर्क, निर्यात सुविधाएं, व्यापार संवर्धन, अनुसंधान एवं विकास अवसंरचना, निर्यात में विविधता और वृद्धि को बढ़ावा देना शामिल है। इसके अतिरिक्त इसमें यह सूचकांक को तैयार करते हुए छप्पन संकेतकों का प्रयोग किया जाता है जो भी इसके मामले में महत्वपूर्ण है। हालांकि ये बात आप लोग को याद रखनी है कि यह सूचकांक वार्षिक आधार पर जारी किया जाता है और यह इसका तीसरा संस्करण है, पहला इक्कीस में, दूसरा बाईस में और तीसरा अब दो हज़ार तेईस में जारी किया गया है। यानी कि यह जो नया सूचकांक है जो वर्ष दो हज़ार बाईस के वित्त वर्ष से संबंधित है, तो उसमें बताया गया है कि जो सबसे बढ़िया प्रदर्शन है वो तटीय राज्यों ने किया है, यानी कि उनका परफॉर्मेंस सबसे गजब का था, उनकी नीतियाँ बढ़िया थी, वहाँ पे व्यापार इकोसिस्टम बढ़िया था और साथ साथ में निर्यात इकोसिस्टम बढ़िया था, और जब उन्होंने प्रदर्शन किया तो वह भी बेस्ट था। अगर हम बात करें इस सूचकांक के शीर्ष राज्य की तो वह कौन है? तमिलनाडु है। और तमिलनाडु के अलावा अगर हम अन्य राज्य देखें तो इसके बाद स्थान महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात का, यह इसके शीर्ष राज्य है। इतनी बात क्लियर हो गई है। तो यह इसका जो सोर्स था वह पीआईबी था। ठीक है, तो इसी क्रम में आज के इस न्यूज़ सेशन में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग यह करंट अफेयर सेशन को पसंद कर रहे होंगे। अगली बार जल्द मिलेंगे, फिर कुछ नई बातों को डिस्कस करेंगे और विश्व और भारत की कुछ महत्वपूर्ण न्यूज़ों को जानेंगे, समझेंगे। Thank you so much.